दोस्तो आज हम बात करने वाले हैं सनातन धर में मंतरों का विशेश महत तो क्यूं है? आखिर मंतर क्यूं बनाये गए? ये मंतर है क्या? किसने बनाये? एक मंतर को उसके सही उच्चारण के साथ ही क्यूं बोलना चाहिए? नमस्ते दोस्तो सनातन सोच के इस वीडियो में आज हम बात करने वाले हैं मंतरों की देखे सबसे पहले तो मंतर का शाब्दिकर्द जानने की जरूरत है ऐसी ध्वनी जो आपको मेंटल पीज दे आपके मंद को शांत करे वो ही मंतर है हमारे शास्त्रों में कहा गया है मना तार्यती इती मंतर यानि मन को तारने वाली ध्वनी ही मंतर है दोस्तो सनातन धर में मंतर जपना हजारों सालों से चला आ रहा है वो रिगवेद के तीसरे मंदला के 60 सेकेंड सुक्त का गायतरी मंतरों जिसे मृत्य को जीतने वाला मंतर भी कहा जाता है और भी ऐसे कई वैदिक मंतर हैं जिने चैंट करने से हमारे physiological और psychological functions यानि शरीर और दिमाग पर positive impact पड़ता है पर कैसे? आखिर ऐसा क्यों होता है? दोस्तों वज़ा है इन मंतरों की ध्वनी वो sound जो इन मंतरों के उचारण से पैदा होती है मंतरों के अर्थ को अलग रग दें तो विशेशग्यों का मानना है मंतरों की स्रिफ ध्वनी यानि sound में ही आपार शक्ती होती है कुछ sound pure होती है और कुछ impure और ये depend करता है उनकी vibrations पर और जैसे कि Albert Einstein ने भी कहा Everything in life is vibration Modern science ने sound और light दोनों को vibrations ही माना है अब अगर आपको sound को light में बदलना है तो frequency को आपको 40 octave तक बढ़ाना होगा और तब जो आपको vibration मिलेगी वो trillions of cycles per second होगी और वो एक light के रूप में आपके सामने होगी महान योगियों ने sound को light में बदलने का काम अपने शरीर के भीतर हमेशा से किया है दोस्तों और वो मंत्रों के माध्यम से ही हुआ दोस्तों इस वीडियो के माध्यम से हम आपको ये नहीं बताना चाहरें कि कौन सा मंत्र आप पर क्या प्रभाव डालता है बलकि हम मंत्रों की अद्बुष शक्ति के बारे में आपको बताना चाहते हैं और इससे सिर्फ religious चश्मों से नहीं scientific approach से देखना पड़ेगा मंत्रों के sound आपके लिए life के नए dimensions खोलते हैं ये ऐसी science है जिसमें आप sound की मदद से अपने आस पास और अपने अंदर एक खास atmosphere बनाते हैं जिससे आपका mind activate होता है लगातार मंत्रों की chanting से न सिर्फ focus better होता है बलकि memory और attention भी बढ़ता है क्योंकि मंत्र आपके brain cells activate करने में helpful साबित होते हैं अगर मंत्रों को सही उच्छारण, सही frequency के साथ बोला जाता है तो ना सिर्फ brain को proper oxygen पहुँचती है बलकि blood pressure भी control में आ सकता है और ये भी साबित हुआ है कि खास मंत्रों को chant करने से brain का left और right hemisphere सिंक्रोनाईज होता है आउम की बात करें तो इसे original sound of creation भी कहा जाता है ऐसा माना जाता है कि हजारों साल पहले जब ध्यान लगाने वाले तपस्यों और रिशियों ने गहरी ध्यान की प्रक्रिया के दौरान जो sound सुनी थी वो आउम की ही थी और फिर आउम तो सनातन धर्म का प्रतीक ही बन गया क्योंकि सनातन धर्म में इंसान हमेशा से तपस्या और ध्यान लगा कर स्वयम की उत्पत्ती और अंत की खोज में अपना जीवन जीता आया है दोस्तो आपने कई योगियों और तपस्यों को सिर्फ हमिंग पे मेडिटेशन करते देखा होगा वही हमिंग साउंड जो आउं बोलते समय सबसे आखिर में निकलती है दोस्तो सैंटिफिक रिसर्च में ये भी साबित हुआ है कि सिर्फ हमिंग से जी हाँ सिर्फ हमिंग से आपकी बॉड़ी में नाइट्रिक ऑक्साइड का प्रोड़क्शन बढ़ जाता है नाइट्रिक ऑक्साइड एक खास कंपाउंड होता है जो नर्वस, इम्म्यून और कार्डियोवस्कलर सिस्टम्स में होने वाली कई प्रोसेसस में हेल्प करता है ये बात सनातन धर्म में करीब 15,000 साल पहले से भी चली आ रही है तो दोस्तो ये कहना जरा भी अतिश्योक्ति नहीं होगी कि रिशी मुनी उसकाल के साइंटिस्ट ही थे जो लगातार हुमन बॉड़ी को अपक्रेट करने के तरीके ढून रहे थे और मंत्र उन साइंटिस्ट के एक तरह के टूल थे अगर बच्चों को मंत्रों की इंपोर्टेंस समझाई जाए और बच्च्पन से मंत्रों की चैंटिंग की आदत डाली जाए तो उनके ब्रेन का डेवलप्मेंट एक अलग लेवल पर होगा दोस्तो यही तो सनातन धर्म है ऐसे तोर तरीके जिनोंने इंसान का जीवन जीने का तरीका बतला सनातन सोच के माध्यम से हम आपको वो ही मशाल थमाना चाते हैं जिसे हजारों साल पहले हमारे पूरवजों ने प्रजो लित किया था क्योंकि दोस्तों हमें लगता है वर्तमान में सनातन सोच की आवशक्ता है क्योंकि यही हमारा भूत है और यही भविश्य मैं हूँ अमिड्योंडी प्रणाम